ओम शान्ती, आज है 28.2021, मीठे बाबा के महावाकिय सुनेंगे, मुडली का सार है मीठे बच्चे, जैसे बाप अपकारियों पर भी उपकार करते हैं, ऐसे तुम भी फॉलो फादर करो, सुखदाई बनो, इस देहे को भूलते जाओ, प्रश्न है, देही अभिमानी रहने वाले बच्चों की मुख्य निशानिया क्या होंगी? उत्तर, पहला, उनका आपस में बहुत बहुत रुहानी प्रेम होगा, दूसरा, वहे कभी एकदो की कमियों का वर्णन नहीं करेंगे, तीसरा, वहे बहुत बहुत सुखदाई होंगे, चौथा, उनकी खुशी कभी गायब नहीं होगी, सदा अपार खुशी में रहेंगे, पाच्वा, कभी मतभेद में नहीं आएंगे, छटा, हम आत्मा भाई भाई हैं, इस समरिती से गुण ग्राही होंगे, उन्हे सब के गुण ही दिखाई देंगे, वहे खुद भी गुणवान होंगे, और दूसरों को भी गुणवान बनाएंगे, सात्वा, उन्हें एक बाप के सिवाए, और कोई याद नहीं आएगा, ओम शान्ती, उच्च ते उच्च, बेहत के बाप के सम्मुक, तुम सब बच्चे बैठे हो, तुम कितने भागेशाली हो, जो ऐसा बाप मिला है, तुम ज्यान सागर बाप के पास आए हो, ज्यान रतनों से जोली भरने, कमाई करने, बाप तुम मीठे मीठे बच्चों को कितना उंच ले जाते हैं बाप तो सिरफ तुम बच्चों को ही देखते हैं उनको तो किसी को याद नहीं करना है इनकी आत्मा को तो बाप को याद करना है बाप कहते हैं हम दोनों तुम बच्चों को ही देखते हैं मुझ आत्मा को तो साक्षी हो नहीं देखना है, परंतु बाप के संग में मैं भी ऐसे देखता हूँ, बाप के साथ रहता हूँ, बाबा कहते बाप के साथ रहता तो हूँ न, उनका बच्चा हूँ तो साथ में देखता हूँ, मैं विश्व का मालिक बन घूमता हूँ, जैसे कि मैं ही यह करता हूँ, मैं द्रिष्टी देता हूँ, दे सहित सब कुछ भूलना होता है, बाकी बाप और बच्चा जैसे एक हो जाते हैं, तो बाप समझाते हैं, मीठे बच्चे खूब पुर्शात करो, जैसे बाप अपकारियों पर भी उपकार करते हैं, ऐसे तुम भी सुखदाई बनो, आपस में कभी लडो जगडो नहीं, अपने को आत्मा समझ इस देह को भूलते जाओ, सिवाए एक बाप के और कोई याद ना आए, यह भी जैसे जीते जी मौत की अवस्था है, इस दुनिया से जैसे मर गए, कहते भी हैं आप मुए मर गई दुनिया, यह तुमको जीते जी मरना है, शरीर का भान उडाते रहो, एकांत में बैठ अभ्यास करते रहो, सवेरे एकांत में बैठ अपने साथ बाते करो, बहुत उमंग से बाप को याद करो, बाबा बस अभी हम आपकी गोद में आया की आया, बस एक की याद में ही शरीर का अंत हो, इस को कहा जाता है एकांत बाप को याद करते करते यह शरीर रूपी चमड़ी छूट जाएगी तुम जानते हो यह पुरानी दुनिया पुरानी देहे खलास हो जानी है बाकी पुर्शात के लिए थोड़ा सा संगम का समय है बच्चे पूछते हैं बाबा यह पढ़ाई कब तक च जाए बाबा कहते जब तक दैवी राज्थानी स्थापन हो जाए तब तक सुनाते रहेंगे फिर ट्रांसफर होंगे नई दुनिया में यह पुराना शरीर है कुछ ना कुछ करम भोग भी चलता रहता है इसमें बाबा मदद करें यह उमीद नहीं रखनी चाहिए देवाला निकला बिमार हुआ बाब कहेंगे यह तुमारा हिसाब किताब है हाँ फिर भी योग से आयू बढ़ेगी अपनी महनत करो कृपा मांगो नहीं बाब को जितना याद करेंगे इसमें ही कल्यान है जितना हो सके योगबल से काम लो भक्ती मारक में गाते हैं मुझे पलकों में चिपालो प्रिये चीज को नूरे रतन प्राण प्यारा कहते हैं यह बाब तो बहुत प्रिये है परंतु है गुप्त उनके लिए लव ऐसा होना चाहिए जो बात मत पूछो बच्चों को तो बाब अपनी पलकों में चिपाते ही हैं पलके कोई यह आखे नहीं यह तो प्रियाकार बाप हमें पढ़ा रहे हैं वह ग्यान का सागर सुख का सागर प्यार का सागर है ऐसे मोस्ट बिलवेड बाप के साथ कितना प्यार होना चाहिए बच्चों को कितनी निश्काम सेवा करते हैं तुम बच्चों को हीरे जैसा बनाते हैं कितना मीठा बाबा है कितन निर्हंकारी बन तुम बच्चों की सेवा करते हैं, तो तुम बच्चों को भी इतने प्यार से सेवा करनी चाहिए, श्रीमत पर चलना चाहिए, कहां अपनी मत दिखाई तो तकदीर को लकीर लग जाएगी, तुम बच्चों को आपस में बहुत बहुत रुहानी प्रेम होना चाहिए, परन्तु दे अभिमान में आने के कारण वहे प्यार एक दो में नहीं रहता है, एक दो की खामियां ही निकालते रहते हैं, फलाना ऐसा है, वह यह करता है, तुम जब दे ही अभिमानी थे, तो किसी क की खामियां नहीं निकालते थे, आपस में बहुत प्यार था, अब फिर वही अवस्ता धारन करनी है, पहले तुम कितने मीठे थे, फिर ऐसा मीठा सदा सुखदाई बनू, दे अभिमान में आने से दुखदाई बने, तो तुम्हारी रुहानी खुशी गायब हो गई, आप आया है, तुम्हे सतो प्रधान बना कर सदा सुखदाई बनाने, तुम जितना बाप को याद करते रहेंगे, उतना खामियां निकलती जाएंगी, मतबेद निकलता जाएगा, यह पक्का याद रहे हम भाई भाई हैं, आत्मा भाई भाई को देखने से सदैव गुण ही दिखाई पड़ेंगे, सबको गुनवान बनाने की कोशिश करो, अब गुणों को छोड, गुणों को धारन करो, बाबा कहते, अब गुणों को छोड, गुणों को धारन करो, कभी किसी की गलानी नहीं करो, कोई-कोई में ऐसी खामियां हैं, जो खुद भी समझ नहीं सकते ह वे हैं तो अपने को बहुत अच्छा समझते हैं, परन्तु खामी होने के कारण कहा ना कहा उल्टा बोल निकल पड़ता है, सतोप्रधान अवस्था में यह बाते नहीं होती, अपने आपको देखो हम कितने मीठे बने हैं, हमारा बाप के साथ कितना लव है, बाप से लव ऐसा हो जो एकदम चटका रहे, बाबा आप हमको कितना उँच समझदार बनाते हो, स्वर्ग का मालिक बनाते हो, ऐसे अंदर में बाप की महिमा कर गदगद होना चाहिए, बाबा कहते, रुहानी खुशी में रहना चाहिए, गाते भी हैं खुशी जैसी खुराक नहीं, बाप के मिलने की भी कितनी खुशी रहनी चाहिए, संगम पर ही तुम बच्चों को 21 जन्मों के लिए सदा खुशी में रहने की खुराक मिल जाती है, फिर कोई को किसी बात की चिंता नहीं रहती है, अभी कितनी चिंताएं हैं इसलिए उसका असर शरीर पर भी आता है, तुमको तो कोई बात की चिंता नहीं, यह खुशी की खुराक तुम एक दो को खिलाते रहो, एक दो की यह जबरदस्त खातरी करनी है, ऐसी खातरी मनुश्य मनुश्य की कर नहीं सकते, तुम बाप की श्रीमत पर यह खातरी करते हो, खुश कहराफत भी यह है, किसी को बाप का परिचे देना यह ज्यान और योग की फर्स्ट क्लास वंडर्फुल खुराक है यह खुराक एक ही रुहानी सर्जन द्वारा मिलती है मन-मनाभव मध्यजी भव बस दो वर्शन्स की यह खुराक है most beloved बाप से विश्व की बादशाही मिलती है यह कोई कम बात थोड़े ही है यह दो वचन ही नामी ग्रामी है इन दो वचनों से तुम ever healthy, ever wealthy बन जाते हो तो तुम बच्चों को इन बातों का सिम्रन कर हर्शित रहना चाहिए Godly student life is the best यह गायन भी अभी का है जितना हो सके एक दो को यह रुहानी खुराक पहुचाओ एक दो की उन्नती करो टाइम वेस्ट ना करो बड़े धीरज से गंभीता से समझ से बाप को याद करो अपनी जीवन हीरे जैसी बनाओ मीठे बच्चे बाप की जो शेमत मिलती है उसमें गफलत नहीं करनी चाहिए बाप का संदेश सभी को पहचाना है बाप का मैसेज सभी को मिलना तो है न मैसेज बहुत सहज है सिरफ बोलो अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो और करमेंद्रियों से मनसा वाचा करमना कोई भी बुरा करम नहीं करो एक दिन तुम्हारे इस साइलेंस बल का आवाज निकलेगा दिन प्रति दिन तुम्हारी उन्नती होती जाएगी तुम्हारा नाम बाला होता जाएगा सब समझेंगे ये अच्छी संस्ता है अच्छा काम कर रहे हैं रास्ता भी बहुत सहज बताते हैं यह ब्रामनों का जाड बहुत बढ़ता जाएगा प्रजा बनती रहेगी सेंटर्स बहुत वृधी को पाएंगे तुम्हारी प्रदर्शनी भी गाउं गाउं में होगी तुम बच्चों को बड़ी भारी सर्विस करनी है तुम्हारे नए नए सेंटर्स खुलते जाएंगे जिसमें अनेक मनुश्य आकर अपनी जीवन हीरे जैसे बनाते रहेंगे तुम्हें बहुत प्यार से एक-एकी संभाल करनी है कहां किसी बिचारे के पैर खिसक ना जाएं जितने जास्ती सेंटर्स होंगे उतना जास्ती आकर जीएदान पाएंगे जब आप बच्चों का प्रभाव निकलेगा तो बहुत बुलाएंगे कि यहां आकर हमको मनुश्य से देवता बनाने का राजयोग सिखाओ आगे चल कर बहुत धूमधाम होगी कि वही भगवान आकर आबू में पधारे हैं तुम बच्चे देख रहे हो कि इस समय पुरानी दुनिया में अनेक इंटरनेशनल रोले हैं अब यह सभी रोले खतम होने हैं इसकी तुमें कोई भी फिक्रात नहीं करनी हैं तुम सब को सुनाओ कि इसकी परवा नहीं करो अब यह पुरानी दुनिया गई की गई इसमें मो नहीं रखना है, अगर मो होगा, रिदे शुद नहीं होगा, तो अपार खुशी भी नहीं रहेगी, बच्चों को अथा ग्यान धन का खजाना मिलता रहता है, तो अपार खुशी होनी चाहिए, जितना रिदे शुद होगा, उतना औरों को भी शुद बनाएंगे, य बच्चों को योगी बनने बनाने का भी शौंक होना चाहिए। अगर देहे में मो है, देह अभिमान रहता है तो समझो हमारी अवस्था बहुत कच्ची है। देही अभिमानी बच्चे ही सच्चा डाइमंड बनते हैं, इसलिए जितना हो सके देही अभिमानी बनने का अभ्यास करो। देही अभिम से नमस्ते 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 जी, गुड मॉनिंग बाबा, शुक्रिया बाबा, वहां मेरा भाग्य, वहां मेरे भाग्य विधाता बाबा। धार्णा के लिए मुख्य सार है, पहली पॉइंट, बाब समान, निरहंकारी बन, बहुत प्यार से सबकी सेवा करनी हैं, श्रीमत पर चलना हैं, अपनी मत पर चलकर तकदीर को लकीर नहीं लगानी हैं, दूसरी पॉइंट, संगम पर बाब द्वारा, जो खुशी की खुराक मिली है, वही खुराक खाते और खिलाते रहना है, अपना टाइम वेस्ट नहीं करना है, बड़े धीरज से, गंभीरता से, समझ से, बाब को याद कर, अपनी जीवन हीरे जैसी बनानी हैं, वर्दान है मैपन का त्याग कर सेवा में सदा खोए रहने वाले त्याग मूरत सेवाधारी भव मैपन का त्याग कर सेवा में सदा खोए रहने वाले त्याग मूरत सेवाधारी भव डिटेल है, सेवाधारी सेवा में सफलता की अनुभूती तभी कर सकते हैं, जब मैपन का त्याग हो मैं सेवा कर रही हूँ, मैंने सेवा की, इस सेवा भाव का त्याग, मैंने नहीं की, लेकिन मैं करन हार हूँ, करावन हार बाप है, मैं पन बाप के लव में लीन हो जाए, इसको कहा जाता है, सेवा में सदा, खोई रहने वाले, त्याग मूरत, सच्चे सेवाधारी, कराने वाला करा रहा है, हम निमिद है, सेवा में मैंपन मिक्स होना, अर्थात मोहो ताज बनना, सच्चे सेवाधारी में यह संसकार हो नहीं सकते, स्लोगन है, व्यर्थ को समाप्त कर दो, तो सेवा की ओफर सामने आएगी, आगे है, मातेश्वरी जी के अनमोल महावाक्य, जीवन की आश पून होने का सुहावना समय, हम सभी आत्माओं की बहुत समय से, यह आश थी की जीवन में सदा सुक्षान्ती मिले, अब बहुत जनम की आशा कब तो पून होगी, अब यह है हमारा अंतिम जनम, उस अंत के जनम की भी अंत है, ऐसा कोई नहीं समझे, मैं तो अभी छोटा हूँ, छोटे बड़े को सुख तो चाहिए न, परंतु दुख किस चीज से मिलता है, उसका भी पहले ग्यान चाहिए, अब तुमको नौलेज मिली है कि इन पांच विकारों में फसने कारण, यह जो करम बंधन बना हुआ है, उनको परमात्मा की याद अगनी से भस्म करना है, यह है करम बंधन से छूटने का सहज उपाए, इस सर्वशक्तिवान बाबा को चलते फिरते, श्वासो श्वास अब यह उपाए बताने की साहता खुद परमात्मा आकर करता है, परंतु इसमें पुरशार्थ तो हर एक आत्मा को करना है, परमात्मा तो बाप, टीचर, गुरु रूप में आए हमें वर्सा देते हैं, तो पहले उस बाप का हो जाना है, फिर टीचर से पढ़ना है, जिस पढ़ाई से भविश्य जनम जन्मांतर सुख की प्रालब्द बनेगी, अर्थात जीवन मुक्ती पद में पुरशार्थ अनुसार मर्तबा मिलता है, और गुरु रूप से पवित्र बनाए मुक्ती देते हैं, तो इस राज को समझ ऐसा पुरशार्थ करना है, यही टाइम ह पुराना खाता खतम कर नई जीवन बनाने का, इसी समय जितना पुरशार्थ कर अपनी आत्मा को पवित्र बनाएंगे, उतना ही शुद रिकॉर्ड भरेगा, फिर सारा कल्प चलेगा, तो सारे कल्प का मदार इस समय की कमाई पर है, देखो इस समय ही तुम्हें आदी मध्य अंत का ज्यान मिलता है, हमको सो देवता बनना है और अपनी चर्ती कला है, फिर वहां जाके प्रालब्द भोगेंगे, वहां देवताओं को बाद का पता नहीं पड़ता कि हम गिरेंगे, अगर ये पता होता कि सुख भोगना फिर गिरना है, तो गिरने की चिंता में सुख भी भोग नहीं सकेंगे, तो ये ईश्वरिय काइदा रचा हुआ है, कि मनुश्य सदा चणने का पुरुशार्त करता है, अर्थात सुख के लिए कमाई करता है, परंतु ड्रामा में आधा-ाधा पाट बना पड़ा है, जिस राज को हम जानते हैं, परंतु जिस समय सुख की बारी है, तो पुरुशार्त का सुख लेना है, यह है पुरुशार्त की खूबी, एक्टर का काम है, एक्ट करने समय संपूरन खूबी से पाट बजाना, जो देखने वाले वावा करें, इसलिए हीरो हीरोईन का पाट देवताओं को मिला है, जिनोखा यादगार, चित्र ग पुल समान अवस्था बनाना यही देवताओं की खूबी है, इस खूबी को भूलने से ही भारत की ऐसी दूर्दशा हुई है, अब फिर से ऐसी जीवन बनाने वाला खुद परमात्मा आया हुआ है, अब उनका हाथ पकड़ने से जीवन नईया पार होगी, अच्छा, ओम श क्यांति